Hello everyone, welcome to my YouTube channel Abhinash Povar EMRS. Today we are going to study class 9th English subject Vihayu, poem The Snake Trying by W.W.E. Ross. Most of us think of snake as a fearsome symbol of death, but the snake in the poem is itself a victim. The snake is trying to escape the pursuing streak with a sudden curving of a thin long body, how beautiful and graceful are his shapes, he glides through the water away from the stroke, O let him go over the water, into the reeds to hide without hurt, small and green he is harmless even to children, along the sand he lay until observed and chased away, and now he vanishes in the ripples among the green slim reeds. So, we will study the line by line explanation. So first, the snake trying to escape the pursuing streak. What is the name of snake? The snake trying to escape the after how the snake is trying to escape. So, we are trying to escape the snake. In the poem, we are trying to escape the snake. What is the name of the snake? Pursuing means what? Chasing. What is the name of the snake? What is the name of snake? It is a stick. नहीं वालने सादी वित ऐसनें करूं वींग ओफ सीग लॉंग बोडी ऑनइ मग पलोन जाता ना उन्हुंग आपना सापाची जी बॉडिया है ती महा इते कशी कर साज थे बरह बरा है वरले इलिए इस तर तेची आशी करूंग बॉडिया है त्वीस्टिं आ है फिले ले इस प्रफुल आर हीज शेव आनि थे रॉस असा मनतात कि किती सुन्दर आनि अकर्शक तेचे शेव साहेत He glides through the water away from the stroke आता तेचा मागे काटी ग्योन मानुस लागले लाहे मनुन तो काय करतो है पलून जाने चा प्रेतन करतो है आनि तो पलून जाने चा प्रेतन करतो है कारण की तेचा पाटी मागे एक मानुस लागले लाहे आनि मा कुट पलतो है तो He glides through the water पान्या तो न पलतो है बरबरा है away from the stroke कुनी तेला मारील तेला काठी नी मारील मनुन तो पलतो है आता इते ग्लाइड सा शब्दा है Glides माजे move पलने कुटे the water away from the stroke or let him go over the water पान्या मादे into the reeds to hide आनि reeds मादे जान्या तो लापेल तो आता reeds माजे का है water और मार्ष plant with a thick stem पान्या मादे जे का है नारे जा प्लांट सासत ना जाड़ आसत तेना reeds सा मादे लाए मादे जे रोप्ट आहे ते रोप्ट आए ते आड मादे तेला लप्वद्या तेला लप्वद्या तो He glides through the water away from the stroke or let him go over the water into the reeds to hide without hurt आनि तेला जा पुजू नाका तेला जाओ दे आती तव लप्वद्या तेला पाने चा पाने पशी जाड़ा है ते जाड़ान मादे So that is what we call reeds Small and Green Small and Green He is harmless even to children ये पोएट मनता है कि तो ये थे कभी मनता है कि तेला जाओ दे आपाने मादे जाओ दे से पाने जाओ दे जाओ देज़े का रीड साहे जे प्लांट साहे जाओ दे लपु द्याला कूंथी इजा पोजू नाका Small and Green He is harmless even to children अनि कभी ये थे मनता कि लहान और हवेगार ये जाड़ा मादे आती लप लेला है आनि हाजो स्नेक्स आहे तो बीन विशार्य आहे तो मुलानला सुधा कही करत नहीं, मुलानला ही इजा पोज़त नहीं अलांग दा सैंड ही ले अंटिल अब्ज़र परन्तु तो हा सैंड वर माती वर जैस वालू चेकन आहे तेचा और पसर लेला होता भी आहे जो परने तेला कुनी पहत नहीं तो ऑपरेंस एंड थाइट षेत आव सबसें और के अधिवर अट nett hours अउह स्पाटी मैनों शसलिजर ले अधा UA टे elephants मंझे काया है रिपल्स दिचाह मु रिख से तो ययर प्लान्टिबूर्ट लाहनी तो मुझेल poisoning के लिख से दधाए तो रिख से भी हिर प्लांटिबूर्यज दरभी तो विख पाँच मुझेल निया व्याया नहीं तो livro रोस ही Consider तर यह पोईटिक डिवाइसेश का एताय पान रहा अबन। तर पहला आहे तर यह पोएम मदे कुंति ही राहिमिंग स्कीम नहीं है त्राइंग श्रीक थीन व्यूटिफुल है शेवट चे शब्दायत ना पहला सब्सक्तांजा मदे तर कुंति ही राहिमिंग स्कीम नहीं एद्जेक्ट्ट्व यहान नावन रेफर गर्ड सूँना तो दूस्रया नावन रेफर कर्यों आश्तो अता ये चाह मदे कौन्छा है अपनेलबाहा इमले तर तो है pursuing stick तरह आपले ला हा pursuing stick जो आहे तरह इसमाद आपले ला पहा pursuing stick सब ले ला कोड़े मिलतो है पाहे ला the snake is trying to escape the pursuing stick दो नमबर शीज वोड़ा है pursuing takes means pursuing refers to stick no stick है नाउ ना है pursuing adjective आहे मंग pursuing है stick ला अपर ले ला एका ना ही, adjective pursuing है pursuing adjective is referred to human being पाटला कोन करता है मानुस करता है, stick थोड़ी करता है बरबर आहे, so ये था transfer epithet हाँ figure of speech यूज के ले ला है तरह चान अंतर alliteration हाँ ही figure of speech ये यूज के ले ला है so alliteration refers to the repetition of consonant sound so here is, ये पा he is harmless, दिस तो ये he is, दिस ला he is harmless, so each sound is repeated so here, figure of speech is alliteration, so that's all from my side, these are all figure of speech that is used in this poem and the most of the theme of the poem that we should not kill the snake, because some snakes are not harmful for the human being okay, only few snakes are harmful so that's the theme of this poem thank you very much for watching this video, for more video, please like, subscribe my channel Avinash Power EMRS, thank you friends for the poem you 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 you